Hi everyone, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in this channel. तो आज के वीडियो में हम क्या सीखेंगे, देखो आज हम करने वाले हैं History का यानी कि इतिहास का चैप्टर नंबर फोर, ये हम करेंगे NCERT के बुक से हिंदी में, ठीक है। तो चलो विदाउट डिले अपने वीडियो को शुरू करते हैं। मुगल सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी तक यानी कि सिक्सटीन्थ सेंचुरी से लेकर और सत्रहवीं शताब्दी तक, सेवनटीन्थ सेंचुरी तक क्या चलता रहा इसके बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं। मध्यकाल में किसी भी भारतीय उपमहाद्वीप जैसे बड़े क्षेत्र पर जहाँ लोगों व संस्कृतियों में इतनी विविधताएँ हों, शासन कर पाना अत्यंत ही कठिन कार्य था। देखो रूल करना इतनी लार्ज टेरिटरी पर, इतने बड़े उपमहाद्वीप पर, क्योंकि देखो पहले क्या था, ये भारत है, अभी तो हमको पता है कि लगभग इस तरीके का भारत है, ठीक है, बहुत गंदा बनाया है बट समझ लो। लेकिन पहले ये पाकिस्तान वाला एरिया, ये इधर नेपाल वाला एरिया, भूटान वाले एरिया, सब जो हैं वो सम्मिलित थे और इस पूरे सम्मिलित एरिया को हम इंडियन सब कॉन्टिनेंट यानी कि भारतीय उपमहाद्वीप कहते थे। अब इतने बड़े सब कॉन्टिनेंट पर जहाँ इतनी संस्कृतियाँ हो, यानी कि इतने डाइवर्स पीपल रहते हो, इतने डाइवर्स you know cultures हों, है ना, विविधताएं हों इतनी ज़्यादा, उस पर शासन कर पाना बहुत कठिन काम था। अब देखो यहाँ पर तो इतनी सारी भाषाएं बोली जाती हैं, इतने अलग अलग प्रकार के लोग होते हैं, तो उन सब लोगों के ऊपर शासन करना बहुत मुश्किल था, ठीक है। कल्चर अलग है और बहुत ज़्यादा पीपल अलग हैं, या तो आप देखो यानी कि साउथ इंडियन और नॉर्थ इंडियन में ही देख लो, इतनी ज़्यादा विविधता हो जाती है। तो समझो उस समय तो पाकिस्तान भी नहीं था, उस समय नेपाल, बांग्लादेश सब मिला मिलू के इंडियन सब कॉन्टिनेंट कहा जाता था। तो उस पर शासन करना बहुत मुश्किल था अपने पूर्ववर्तियों के विपरीत, ठीक है, जो इनके पहले आए थे। किसके पूर्ववर्ती यहाँ बात चल रही है, हमारे मुगल की। तो जो मुगल आए थे ना, इनके पूर्ववर्ती, पूर्ववर्ती मतलब क्या होता है, इनके जो एंसेस्टर्स थे, इनके जो पूर्वज थे, तो क्या हुआ, उनके बिल्कुल प्रोड्यूसर्स बोलते हैं इनको, प्रोड्यूसर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, प्रोड्यूसर्स बोलते हैं, ठीक है। सो क्या हुआ, इन लोगों ने जब ये मुगल आए, इन्होंने पूरा जो साम्राज्य स्थापित कर लिया था उनके विपरीत, क्योंकि इनके पहले जो आए थे पूर्ववर्ती जो थे, इनके प्रोड्यूसर्स जो थे, वो साम्राज्य की स्थापना नहीं कर पाए थे, लेकिन इन्होंने वह कार्य पूरा कर लिया जो अब तक केवल छोटी अवधियों के लिए ही संभव जान पड़ता था। यानी कि मुगलों के जो पूर्वज थे, इनके जो प्रोड्यूसर्स थे, जब वो आते थे तो वो थोड़े टाइम टिक, टिक पाते थे इतने बड़े इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे, लेकिन फिर भी ज़्यादा लंबे समय तक टिके नहीं और इन लोगों को वापस जाना पड़ा। लेकिन अब जब ये वाले मुगल आए थे, जो बाबर, अकबर, इन सब काम पढ़ेंगे कि लोग टिके, इन्होंने यहाँ पर शासन किया, ये सब कुछ हुआ। सोलहवीं सदी के उत्तरार्ध से, सोलहवीं सदी के उत्तरार्ध से यानी कि जब सिक्सटीन्थ सेंचुरी हमारा शुरू हुआ, ठीक है, तो सोलहवीं सदी के उत्तरार्ध से अगर हम बात करते हैं, इन्होंने दिल्ली और आगरा से अपना राज्य का विस्तार शुरू किया, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर लेटर हाफ़ में, ठीक है, सोलहवीं सदी का लेटर हाफ़ कैसे हुआ? देखो, सोलहवीं से सत्रहवीं के बीच में लगभग जब ये बीच में आ गए थे, आधी खत्म हो गई थी सोलहवीं सदी और ये यहाँ तक पहुँच गए थे। तो ये टाइम पीरियड पर सोलह मतलब पंद्रह सौ पचास के आसपास समझ लो, तो इन लोगों ने पंद्रह सौ पचास से बाद में पंद्रह सौ छप्पन में तो आया बाबर अपना, तो सोलहवीं सदी का उत्तरार्ध उसे कहा जा रहा है। उस समय में इन्होंने अपना दिल्ली और आगरा में जो है पूरे राज्य का विस्तार शुरू कर दिया था, ठीक है। और सत्रहवीं शताब्दी में लगभग पूरे संपूर्ण महाद्वीप पर इनका अधिकार हो गया था। सत्रहवीं शताब्दी मतलब सोलह सौ समथिंग में, ठीक है, पूरे महाद्वीप पर इनका अधिकार हो गया। और उन्होंने प्रशासन के ढांचे, प्रशासन के ढांचे होता है स्ट्रक्चर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, कि एडमिनिस्ट्रेशन कैसे किया जाए, जैसे राजा होगा, फिर उसका मंत्री होगा, फिर सैनिक होंगे, सैनिकों को ऊपर कोई सेनापति होगा, पूरा प्रशासन कैसे संभाला जाएगा, तो इन लोगों के खर्चे कैसे पूरे होंगे, तो वो टैक्स लिया जाएगा। ये पूरा जो प्रशासन का एक ढांचा इन लोगों ने बनाया वो, और शासन संबंधी जो भी उनके विचार थे कि शासन कैसे करना चाहिए, किसको क्या काम दिया जाए, ये इस तरीके काम कह सकते हैं। गवर्नेंस जिसे हम कहते हैं ना, आइडिया ऑफ गवर्नेंस, ये पूरा जो है एक आ, उनके राज्य के पतन के बाद भी ये लोग ये चीज़ें टिकी रही थी। पतन के बाद भी कैसे, जैसे मुगल साम्राज्य तो एक टाइम के बाद ख़त्म ही हो गया, अंग्रेज़ आ गए थे, लेकिन इन्होंने जो एक ढांचा दिया कि एक मान लो एक बड़ा राजा है, फिर उसके नीचे मंत्री हैं, फिर ये सेनापति है, फिर इसका ये काम होगा, फिर टैक्स से पैसा आएगा, टैक्स का पैसा कैसे डिवाइड होगा, ये जो पूरा इन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन सिखा दिया, गवर्नेंस सिखा दिया, आइडियाज़ ऑफ गवर्नेंस, ये ये जो है एक पॉलिटिकल लेगेसी है, एक धरोहर है, ठीक है, एक राजनीतिक धरोहर एक तरीके से हम कह सकते हैं, जिसके प्रभाव से उपमहाद्वीप में उनके पश्चात आने वाले शासक अपने आप को अछूता नहीं रख पाए। यानी इनके बाद जो हुआ, जो भी इनके बाद जो लीडर्स वगैरह आए, वो लोग भी इनको फॉलो करते थे एक तरीके से, खुद को अछूता नहीं रख पाए। आज अगर हम बात करते हैं भारत के प्रधानमंत्री स्वतंत्रता दिवस पर मुगल शासकों के जो निवास स्थान था वो क्या था? दिल्ली का लाल किला। उसकी प्राचीर से, प्राचीर को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं बच्चों? बोलो इंग्लिश में क्या बोलेंगे प्राचीर को? रैम्पार्ट्स, ठीक है। तो उसके रैम्पार्ट्स से जो है राष्ट्र को संबोधित करते हैं, सबको पता है, ठीक है। वहाँ पे झंडा वंडा फहराया जाता है, वहाँ से वो संबोधित करते हैं। ये पिक्चर आपको दिखा रखी है लाल किले की, ठीक है। चलो आगे आओ। अब एक क्वेश्चन आता है भाई, मुगल थे कौन? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पेज, ठीक है। पिछले पेज में तो बहुत ज़्यादा कुछ नहीं था, बस एक क्वेश्चन ये बन सकता था मोटा माटी कि भाई जो मुगल्स थे वो अपने पूर्वजों के विपरीत क्या चीज़ें थी जो उनमें बहुत अच्छी थी, तो एडमिनिस्ट्रेशन बहुत अच्छा किया, आइडियाज़ ऑफ गवर्नेंस बहुत अच्छी थी, ठीक है। और उनके पूर्वज तो नहीं कर पाए थे हमारे ऊपर बहुत टाइम तक अधिकार, थोड़ा बहुत टाइम तक वो रहे यहाँ टिके, फिर चले गए इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे, इतना बड़ा था हमारा इंडियन सब कॉन्टिनेंट, वो नहीं कर पाए। Who were Mughals? Mughal थे कौन?
सो मुगल दो महान शासक वंशों के वंशज थे। देखो, Mughals were descendants of two great lineages of rulers. Mughals जो थे वो दो वंशों के वंशज थे। अगर हम बात करते हैं माता की साइड से, तो वे मंगोल शासक चंगेज़ खान, जो कि चीन और मध्य एशिया के कुछ भागों पर राज करता था, उनके उत्तराधिकारी थे। देखो, चंगेज़ खान के बारे में क्वेश्चन आ जाता है। चंगेज़ खान कौन था? ये चीन और मध्य एशिया के कुछ भागों पर राज करता था। ठीक है, चीन और मध्य एशिया के कुछ भागों पर राज करता था। ये उसके उत्तराधिकारी थे। उत्तराधिकारी कौन होता है समझ लो, ये इनके नाना जी टाइप उस तरफ से थे ये। पिता की ओर से वे ईरान, इराक व वर्तमान तुर्की के जो शासक हैं तैमूर, तैमूर जिनकी मृत्यु हो गई 1404 में, उनके वंशज थे। माता की ओर से चंगेज़ खान के वंशज थे। माता जी के पिताजी चंगेज़ खान होंगे और पिताजी के पिताजी तैमूर वगैरह होंगे, उनके वंश के थे बेसिकली। परंतु मुगल अपने आप को मुगल या मंगोल कहलवाना बिल्कुल पसंद नहीं करते थे। इनको बिल्कुल पसंद नहीं था कि इनको कोई मुगल या मंगोल कहे। अब इनको ऐसा क्यों नहीं पसंद था? ऐसा इसलिए था क्योंकि चंगेज़ खान से जितनी भी जुड़ी हुई स्मृतियाँ थीं वो सैकड़ों व्यक्तियों के मैस्केयर यानी कि नरसंहार से संबंधित थी। चंगेज़ खान एक ऐसा आदमी था, ऐसा समझ लो जैसे कोई डाकू होता है ना, डाकू आया, लुटेरा आया, उसने मारा काटा, लोगों को लूटा, परेशान किया। और नरसंहार का मतलब होता है बहुत सारे लोगों को एक साथ मार देना। तो चंगेज़ खान का कोई अपने आप को क्यों कहलवाना चाहेगा कि हम एक डाकू की फैमिली से हैं? बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था इन्हें ऐसा कहा जाए। दूसरी तरफ जो मुगल तैमूर के वंश के होने पर उन्हें गर्व होता था। मुगल ये कहते थे हमें तैमूर वंश का बोलो, हमारे पिताजी का जो वंश है वो तैमूर वंश है और हम बहुत गर्वान गौरवान्वित महसूस करते हैं कि हमें उनके वंश का कहा जाता है। क्यों ऐसा इसलिए था क्योंकि जो उनके महान पूर्वज थे, जो तैमूर जो थे, उनके जो महान पूर्वज थे, 1398 में, डेट याद कर लो, 1398 में उन्होंने दिल्ली पर कब्जा कर लिया था। ठीक है, कहाँ कब्जा कर लिया था उन्होंने? दिल्ली पर कब्जा कर लिया था। अब एक आदमी जिसने जगह जीती हुई हो, कोई आप विजेता क्या आप फैमिली का कहलाना पसंद करो कि डाकू का? डेफिनेटली बात है कि आप एक विजेता की फैमिली जो है उसकी फैमिली का अपने आप को कहलवाना पसंद करोगे। याद कर लो अभी यहीं पर ही, कोई अलग से याद करने की जरूरत नहीं है। माता की साइड से चंगेज़ खान की फैमिली थी, पिता की साइड से तैमूर की फैमिली थी। चंगेज़ खान चीन और जो हमारा कहाँ है, मध्य एशिया, उसके भागों पे राज किया करता था। और जो पिताजी थे वो आ, पिताजी की ओर से ईरान, इराक, वर्तमान तुर्की के जो शासक थे तैमूर, ईरान, इराक और वर्तमान तुर्की, वहाँ के जो शासक थे तैमूर, जिनकी मृत्यु हो गई थी 1404 में, उनके ये वंशज थे। मंगोल कहलाना बिल्कुल पसंद नहीं था क्योंकि चंगेज़ खान जो है उनकी जो स्मृतियाँ थी, जो उनके बारे में रिलेटेड विचार थे दुनिया के, वो यही थे कि चंगेज़ खान बहुत बुरा आदमी है, इसने हज़ारों करोड़ों लोगों को मार दिया है, ये बहुत ख़राब इंसान है। तो वो कहते थे कि हमें तैमूर के वंश का बोलिए, क्योंकि तैमूर जो थे उनके ऊपर उन्हें बहुत गर्व था, क्योंकि तैमूर ने जो उनके वंशज थे, तैमूर के जो वंशज थे, अब बात करो तो 1398 में तैमूर और तैमूर के वंशजों ने 1398 में दिल्ली पर कब्जा कर लिया था। आगे आता हूँ। उन्होंने अपनी वंशावली का प्रदर्शन चित्र बनवा के किया था। एक पिक्चर अभी आपके बुक में नहीं है यहाँ पर, लेकिन पिछली NCERT में थी, जिसमें एक पिक्चर बनवाई थी मुगलों ने अपनी, जिसमें तैमूर, तैमूर के पिताजी, उनके पिताजी, इस तरीके के सब पिक्चर्स थे, उनके बच्चे बच्चे, और जो लोग मर भी चुके हैं, दादा परदादा, वो सब मिलाकर उन्होंने एक पिक्चर बनवा ली थी। और उस पिक्चर में वो है, उन्हें बहुत अच्छा लगता था। हर एक आदमी एक तरीके से समझ लो ये अपने आप को रिलेट कर रहा था, ठीक है। मुगल सैन्य अभियान, देखो मुगल सैन्य अभियान का मतलब होता है मुगल्स के मिलिट्री कैंपेन्स, ठीक है। तो लड़ने जाते थे, मिलिट्री बना के लोग लड़ने जाते थे। प्रथम मुगल शासक जो था बाबर था, उसने जब नाइनटीन नहीं फोर्टीन नाइन्टी फोर में फरगना राज्य का उत्तराधिकार प्राप्त किया। देखो पहला मुगल शासक कौन था? बाबर था। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, ठीक है। कब से कब तक शासन किया यही याद करो, 1526 से 30 के बीच में। कितना कम टाइम पीरियड है, केवल चार साल, ठीक है। 1494 में फरगना राज्य पर इसने अपना उत्तराधिकार प्राप्त कर लिया। फरगना को इसने जीत लिया होगा 1494 में, इंपॉर्टेंट लाइन है। 1494 में इसने फरगना पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया। उस वक्त उसकी उम्र केवल 12 वर्ष की थी, ये समझ लो केवल 12 साल की उम्र में ही फरगना पे वो जीत गया। और मंगोलों की जो दूसरी शाखा थी ना, उज़्बेक, देखो मंगोल जैसे हम कायस्थ हैं, I am Bhatnagar, ठीक है, तो भटनागर में ही कायस्थों में दूसरे होते हैं श्रीवास्तव, एक होते हैं माथुर, तो ऐसे ही मंगोलों में भी दूसरी शाखा थी उज़्बेक्स। तो उज़्बेकों के आक्रमण के कारण उसे अपनी पैतृक गद्दी को छोड़ना पड़ा। जो पैतृक गद्दी होती है क्या कहलाती है? जो पिताजी की गद्दी होती है बेसिकली। तो उसको क्या करना पड़ा, उसको वो छोड़ना पड़ा, अपने एंसेस्ट्रल थ्रोन को एक तरीके से उसको छोड़ना पड़ा। क्यों छोड़ना पड़ा? क्योंकि बार बार आ रहे थे मंगोल, आक्रमण करे जा रहे थे। बारह साल का बच्चा है, कितना जीतेगा। अनेक वर्षों तक ये भटकता रहा और 1504 में काबुल पर इसने कब्जा कर लिया। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, 1504 आते आते अब ये बड़ा हो गया है। 1504 आते आते देखो नाइन फोर्टीन नाइन्टी फोर में तो हम कह रहे हैं ये फरगना पे ही उसने उत्तराधिकार स्थापित किया था, बारह वर्ष का था केवल। 1504 आते आते काबुल पे कब्जा कर लिया। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, ठीक है। और 1526 में दिल्ली के जो सुल्तान हैं इब्राहिम लोदी, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये, इब्राहिम लोदी को इसने हरा दिया, पानीपत में इसने हराया और दिल्ली और आगरा को सबसे पहले अपने कब्जे में लिया। हमने फ्रंट पेज पर पढ़ा था कि दिल्ली और आगरा को इन्होंने अपने कब्जे में ले लिया था। सबसे पहले दिल्ली और आगरा इनके कब्जे में आए थे, बाद में तो धीरे धीरे पूरे सब कॉन्टिनेंट पर इनका अधिकार हो गया था। सोलहवीं शताब्दी के युद्धों में तोप और गोलाबारी का पहली बार इस्तेमाल हुआ था। जब सोलहवीं शताब्दी में, यानी कि 1526, यही जो चल रहा है ना, 1526 सोलहवीं शताब्दी में ही आएगा, ठीक है। तो सोलहवीं शताब्दी में जब युद्ध हुए तो उसमें तोप और गोलाबारी का जो है पहली बार इस्तेमाल हुआ। बाबर ने इनका पानीपत की लड़ाई में प्रभावी ढंग से प्रयोग किया। बाबर ने जब लड़ाई लड़ी तो खूब उसने गोला बारूद, तोप वगैरह का खूब इस्तेमाल किया। अब यहाँ पर आपको एक पिक्चर दिखा रखी है, मुगल फौजी अभियान, ठीक है, मुगलों के फौजी अभियान। चलो coming to the next page.
उत्तराधिकार की मुगल परंपरा यानी मुगल ट्रेडिशन ऑफ सक्सेशन, किस तरीके से किसको गद्दी दी जाएगी। बेसिकली मुगल ज्येष्ठाधिकार के नियम में विश्वास करते थे। अब ज्येष्ठाधिकार मतलब होता है प्रोमोजिनिएचर, मतलब एक तरीके से जो सबसे बड़ा बेटा होगा, विश्वास नहीं करते थे, राइट। मुगल ज्येष्ठाधिकार में विश्वास नहीं करते थे, इस बात पे विश्वास नहीं करते थे कि राजा का जो बड़ा बेटा है उसी को राजपाट मिलेगा। जैसे पहले क्या किया था, देखो तुम कनेक्ट करो, जैसे राजा दशरथ थे, अब उनका सबसे बड़ा बेटा रामचंद्र थे। जब रामचंद्र जी थे उनके बड़े बेटे, तो किसको गद्दी मिली रामचंद्र जी को? बड़े भाई छोटे जो थे उनका बहुत आदर सम्मान किया करते थे। सबके दिमाग में क्लियर कॉन्सेप्ट था जो बड़ा भाई है उसको गद्दी मिलेगी तो कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है। लेकिन मुगल इस बात में विश्वास नहीं करते थे। इसके विपरीत वे उत्तराधिकार के सहदायाद, सहदायाद का मतलब होता है कॉपर सैनरी, ठीक है, इसमें जो है वो विश्वास करते थे। इनहेरिटेंस मतलब जो भी जायदाद है पिता की वो सब में बराबर बट जाएगी। जैसे आज के दौर में होता है, चार भाई हैं तो पिता क्या है सबको दे देता है अपना अपना हिस्सा। आज फिर भी इतनी लड़ाइयाँ नहीं है क्योंकि किसी के राजपाट राजगद्दी तो है नहीं, फिर भी लेकिन वो ज़माने में तो समझो इतना बड़ा साम्राज्य मिल रहा है तो सबको ये डर होता है कि भाई किसी को ज़्यादा ना मिल जाए, हमें कम ना मिल जाए, कैसे नापेंगे, कैसे तोलेंगे, किसको कितना मिल रहा है। और पिता का कोई ज़्यादा ही सगा हो तो कहीं पिताजी उसको ज़्यादा ना दे दें, तो कन्फ्यूजन वाली स्थिति, लड़ाई झगड़े होंगे इसमें, ये बना रहता है। आज भी देखो घरों में पैसे के लिए लेकर तो लड़ाई होती है कि जेवर इसको ना दे दें ज़्यादा, मकान के वाला उसको ना दे दें। अगर ये क्लियर कट होता कि बड़े बेटे को सब मिलेगा, लेकिन राजपाट वाली स्थिति, ठीक है, तो स्थिति शायद कुछ और होती। खैर हमारे हिसाब से भी सबको बराबर बंटना चाहिए, ये चीज़ एक सही चीज़ है। लेकिन मुग़ल जो थे उनमें वो बहुत लड़ाइयों का कारण बना था। सत्य यही है कि मुग़लों में ये लड़ाइयों का कारण बना था। अब क्या होता है, मुग़ल जो थे तैमूर वंश की इस प्रथा को अपनाते थे। तैमूर वंश की प्रथा थी, ये याद कर लो, तैमूर वंश की प्रथा थी ये कि जो सारे बच्चे हैं उनमें बराबर बराबर जो है राज्य बट जाएगा। उत्तराधिकार का विभाजन समस्त पुत्रों में कर दिया जाता था। उत्तराधिकार समझ गए ना, राजगद्दी। अपने अनुसार, आपके अनुसार उत्तराधिकार का कौन सा तरीका सही है? ज्येष्ठाधिकार तो मेरे हिसाब से बिल्कुल सही नहीं है, बाकियों के साथ क्यों आप जो है वो गड़बड़ करें। तो सहदायाद जो है हमारे हिसाब से सही है। नेक्स्ट आओ, मुगलों के अन्य शासकों के साथ संबंध कैसे थे? अब जो मुगल थे उनके दूसरे राजाओं के साथ कैसे संबंध थे? देखो मुगल हमारे देश में आए थे, हमारे देश के थे नहीं, तो हमारे देश में अलग अलग प्रकार के राजा हुआ करते थे, राजपूत वगैरह भी हुआ करते थे, कुछ और भी जो प्रजातियाँ हुआ करती थी उनके भी राजा हुआ करते थे। मुगलों ने उन शासकों के विरुद्ध लगातार अभियान किए जिन्होंने उनकी सत्ता को स्वीकार करने से इनकार कर दिया। अब जिस जिसने कहा मुगल की सत्ता को स्वीकार नहीं करेंगे, मुगलों ने खूब मारकाट मचाई या तो हरा दिया। हारे तो बहुत कम थे ये, क्योंकि इन्होंने तो पूरा अपना अधिकार स्थापित कर ही लिया था। तो मुगलों ने उन शासकों के विरुद्ध बहुत अभियान छेड़े थे, कैंपेन्स छेड़े थे, वो कॉन्स्टेंटली लगातार वो लड़ते रहे थे। जिसने भी कह दिया हम रिफ्यूज़ करते हैं, हम एक्सेप्ट नहीं करते आपकी अथॉरिटी को, आपके अधिकार को।
जब मुगल शक्तिशाली हो गए तब तो अन्य शासकों ने स्वेच्छा से ही उनकी सत्ता को स्वीकार कर लिया। अब जो राजा समझदार होगा उसको समझ आ जाएगा कि भैया हारना तो है ही, मुगलों की सेना इतनी बड़ी और इतनी पावरफुल है कि हम जीत तो सकते ही नहीं। जब हम जीत नहीं सकते तो क्यों ना ये मान लिया जाए कि ठीक है भैया हम आपके अधीन हैं। तो इन्होंने ऐसा ही किया, इनकी सत्ता को स्वीकार कर लिया। उदाहरण दिया है राजपूतों का, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। राजपूत विवाह करके उच्च पद प्राप्त किए। राजपूतों ने क्या किया, राजपूत इसका बहुत अच्छा उदाहरण है, अनेकों ने मुगल घरानों में अपनी पुत्रियों के विवाह करके उच्च पद प्राप्त किए। अब देखो मुगलों को क्या समझ में आ रहा था कि भाई जो हमारी बात मान रहा है उसको अपने साथ मिला लो और जो नहीं मान रहा मार काट करके ख़त्म कर दो, ठीक है। राजपूतों को ये समझ आ गया कि मुगलों से जीता नहीं जा सकता और हाई पोजीशंस का राजपूतों को बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था कि हमें हाई पोजीशंस मिले, अच्छी अच्छी राजगद्दी पर हम भी बैठे। तो हाई पोजीशन मिलने का एक सबसे बढ़िया तरीका है रिश्तेदार बन जाओ। अब कोई अपने समधी के घर में जाके, रिश्तेदार के घर में जाके तो युद्ध करेगा नहीं। तो इन्होंने क्या किया, अपनी बेटियों को विवाह करा दिया। कहता हमारी बेटी वहीं राजा की पत्नी वत्नी बन जाएगी, राजकुमार की, राजा की पत्नी बन जाएगी, शासकों की पत्नियां बन जाएंगी, तो ऑब्वियस सी बात है कि वो हम पर आक्रमण नहीं होने देंगे और ये अपने रिश्तेदार पर आक्रमण करेंगे भी क्यों। रिश्तेदारी स्थापित कर ली। इसका आपको उदाहरण दिया है, राजपूतों के साथ मुगलों की शादियां हुई, उसका एग्जाम्पल याद कर लेना। जहांगीर की जो माँ थी वो कच्छवा की राजकुमारी थी। जहांगीर की जो माँ थी वो कच्छवा की राजकुमारी थी। वह अंबर वर्तमान में जयपुर के राजपूत शासक की पुत्री थी। तो एक राजपूत शासक की पुत्री का शासक विवाह हुआ मुगलों के साथ, ठीक है। दूसरा आपको दिया है शाहजहां की जो माँ थी वो भी राठौर की राजकुमारी थी। वह मारवाड़ यानी जोधपुर के राजपूत शासक की बेटी थी। दोनों का आपको एग्जाम्पल याद करके लिख लेना है कि अगर आपको बताएं कि इनके मुगलों ने कैसे संबंध स्थापित किए राजपूतों से, तो तुम बता सकते हो कि भाई शादियां करा दी अपनी बच्चियों की, जिसके दो एग्जाम्पल हैं ये। एक तो जहांगीर की जो माता जी थी वो कच्छवा की राजकुमारी थी, वह अंबर जो आज के टाइम में जयपुर है, अंबर जगह उस समय बोलते थे, आज उस जगह को हम जयपुर बोलते हैं, वहाँ के राजपूत की पुत्री थी। और मारवाड़, ठीक है, जो शाहजहाँ की माँ थी वो एक राठौर राजकुमारी थी, जो कि मारवाड़ जोधपुर जो है आज, वहाँ के राजपूत शासक की वो पुत्री थी। नेक्स्ट बात पे आओ, मेवाड़ के जो सिसोदिया राजपूत थे वो लंबे समय तक मुगल की सत्ता को स्वीकार करने से इनकार करते रहे। अब ये याद कर लो अच्छे से बात, जो हुमायूं था ना, जब हुमायूं बहुत ज़्यादा परेशान हुआ था तो हुमायूं जो था भागा था। हुमायूं कौन था? बाबर का बेटा। हुमायूं जो था यहाँ बहुत परेशान हुआ, युद्ध वुद्ध हो रहे थे, ये भाग गया था। और जब ये भागा था तो इसको सिसोदियास ने मदद करी थी। लेकिन यहाँ पर अब जो कहानी चल रही है, इस वक्त जो कहानी चल रही है, उसमें सिसोदिया राजपूत जो थे उन्होंने कहा हम मुगलों की सत्ता को स्वीकार नहीं करेंगे। बहुत लंबे टाइम तक सिसोदियास, ध्यान रखो, राजपूत मान गए लेकिन सिसोदियास नहीं मान रहे थे। तो सिसोदियों ने कहा हम इनकी सत्ता को स्वीकार करने से इनकार करते हैं, परंतु जब वो हार गए मुगलों से एक बार, तो मुगलों ने उनके साथ सम्मान का व्यवहार किया, उनको रिस्पेक्ट दी। अब ये बात कि जब आप हार जाते हो और फिर भी सामने से आपको रिस्पेक्ट मिल रही है तो आप कहते हो नहीं ये बंदा सही है, इसके साथ मिल जाना चाहिए, क्योंकि हारने के बाद तो गला भी काट सकते हैं, ठीक है इनका। लेकिन इन्होंने क्या किया, उन्हें उनकी जागीर यानी कि उनका जो वतन है, कहा कि आपकी जो ज़मीनें हैं, आपकी जो जागीरें हैं, आपका जो वतन है, हम आपको वापस दे देते हैं। वो भी वतन जागीर के रूप में वापस कर दी। बड़े खुश हुए ये लोग सिसोदियास कि भाई हम हार भी गए, फिर भी इन्होंने हमें रिस्पेक्ट भी दी और हमें हमारी ज़मीनें भी वापस दे दी। बस एक बात रखी क्या कि आप हमारे अधीन रहेंगे, अब आपके राजा हम हैं। इन्हें ये बात बहुत पसंद थी मुगलों को कि हमारे अधीन रहें सब लोग, ठीक है। अब मुगलों की ये बात जो थी ये बहुत ज़्यादा चली, पराजित करना, पराजित करके परंतु अपमानित ना करना, ना करने के बीच इन्होंने सावधानी बनाई, बनाते गए है। मतलब यहाँ के बहुत सारे राजाओं को इन्होंने हराया, लेकिन हराने के बाद उन्हें अपमानित नहीं किया। जब आप हराने के बाद अपमानित नहीं कर रहे हो तो सीधी सी बात है कहीं ना कहीं आप उनके दिल में जगह बना लोगे, फिर वो लोग आपके साथ मिल जाएंगे और उनके पास ऑप्शन भी क्या है, ठीक है, तो वो इनके साथ मिल जाते थे। ये चीज़ जो थी उन्होंने बहुत सावधानीपूर्वक इस तरीके से संतुलन बनाया और मुग़ल जो थे इस पॉलिसी की वजह से भारत के अनेक शासकों और सरदारों पर अपना प्रभाव बढ़ा पाए। प्रभाव तो बढ़ ही जाएगा, बड़प्पन लगेगा इन लोगों को जो सरदार हार रहे हैं, जो शासक हार रहे हैं, फिर भी मुग़ल उन्हें उनकी जागीरें वापस दे रहे हैं या फिर उनको सम्मान भी दे रहे हैं, ठीक है। इस संतुलन को वो हमेशा बरकरार रख पाएँ ऐसा बहुत कठिन था, हमेशा नहीं हुआ। औरंगज़ेब के टाइम पे बहुत गड़बड़ हुई, औरंगज़ेब नहीं मानता था, उसने तो मराठा सरदार शिवाजी का बहुत अपमान भी किया था। आगे बात करते हैं मनसबदार और जागीरदार, ये क्या है, ये टॉपिक बड़े ध्यान से समझ लेना। जैसे जैसे साम्राज्य में विभिन्न क्षेत्र सम्मिलित हो गए, अब मुगल आए थे, बाबर आया, बाबर के बाद हुमायूं आया, हुमायूं के बाद अकबर आया, इस तरीके से कहानी चल रही है। तो मुगल जो थे वो लड़ लड़ के शासकों के साथ अपना साम्राज्य का विस्तार कर रहे हैं। हमने कहा कि वो दूसरे राजाओं को अपने साथ मिला भी रहे हैं। फिर इन लोगों ने क्या किया, मुगलों के अलग अलग सामाजिक समूहों के सदस्यों को उन्होंने अपने प्रशासन में नियुक्त किया। किसी राजपूत को उन्होंने कोई पदवी दे दी, किसी और को जो जीत, जिससे वो जीते होंगे उसको पदवी पे बैठा दिया। अलग अलग प्रकार के लोगों को, अलग अलग सामाजिक समूहों के लोगों को उन्होंने अपने एडमिनिस्ट्रेशन में अलग अलग पोस्ट दे दी। बेसिकली शुरू शुरू में ज़्यादातर सरदार जो थे वो तुर्की यानी तुरानी थे, लेकिन अब इस छोटे समूह के साथ साथ, पहले तो कौन थे शुरू शुरू में, किसको ज़्यादा पोस्ट मिलती थी? तुर्की को, ठीक है, जो तुरानी हुआ करते थे उन्हीं को सारे बढ़िया पोस्ट मिलते थे। लेकिन धीरे धीरे इन्होंने छोटे समूह के साथ शासन वर्ग में ईरानियों, भारत के जो मुसलमान थे उनको, अफगानों को, राजपूतों को, मराठाओं को, सबको सम्मिलित कर लिया। बेसिकली सबको अलग अलग पोस्ट ये देने लग गए। कभी कहीं मराठा को कोई बढ़िया पोस्ट दे दी, कहीं राजपूतों को बढ़िया पोस्ट दे दी, ठीक है, अफगानों को बढ़िया पोस्ट दे दी, सबको खुश करा, एक तरीके से सबको साथ लेके चलने की पॉलिसी अपना ली। मुगलों की सेवा में आने के कारण अब ये लोग जो मराठा हैं, जो राजपूत हैं, जो अफगान हैं, जब ये अलग अलग पोस्टों पे बैठ गए तो इन पोस्टों को हम बोले कि आप हमारे मनसबदार हैं, नौकर शाह हैं। कौन है?
हमारे नौकर एक तरीके से भाई देखो, अगर आप अपने ऑफ़िस में भी मैनेजर रखते हो है तो वो आपका नौकर ही एक तरीके से आप ही के लिए काम कर रहा है, आप उसे सैलरी दे रहे हो। ठीक है, बात सुनने में कड़वी है बट बात तो सत्य यही है कि वो आपकी नौकरी कर रहा है, तभी तो उसे नौकरी बोलते हैं। इन्होंने बोला नौकरशाह इन्हें कि हम आपको पद दे रहे हैं, पद के बदले में हम आपको पैसा देंगे, आप काम करोगे तो जो भी दिया जाएगा जिस तरीके से भी देते होंगे। मनसबदार शब्द का प्रयोग ऐसे व्यक्तियों के लिए होता था जिन्हें कोई मनसब यानी कोई सरकारी हैसियत या पद मिलता था। ठीक है, आप मैनेजर हो तो मनसबदार हो, आप चीफ मैनेजर हो आप मनसबदार हो, तो अलग अलग जो भी पद आपको मिल रहे हैं आप लोग मनसबदार हो। हमारे मनसबदार का मतलब हो गया पद, समझ में आया? मनसबदार शब्द का प्रयोग ऐसे व्यक्तियों के लिए होता था जिन्हें कोई मनसब यानी कोई सरकारी हैसियत या कोई पद मिलता था। वह मुगलों के द्वारा चलाई गई श्रेणी व्यवस्था थी। अब पदों में भी जैसे आज होता है, तुम समझ लो क्लास वन ऑफिसर होते हैं, class two officer, class three, class four बिल्कुल चपरासी वर्ग हो गया। तो ये लोग ने भी ऐसे ही बांट रखा था और हर एक की सैलरी तुम्हें भी पता है आज भी अलग ही होती है। कोई क्लास वन आईएएस ऑफिसर होगा उसकी सैलरी अलग होगी और क्लास फोर चपरासी होगा तो उसकी सैलरी अलग होगी बिल्कुल। तो यही व्यवस्था चलती थी उस समय भी, मुगलों के द्वारा चलाई गई श्रेणी व्यवस्था थी, ये भी रैंक वाला चलाते थे वो, जिसके ज़रिए फर्स्ट पद, सेकंड वेतन और तीसरा सैन्य उत्तरदायित्व निर्धारित किया जाता था। जिसका जो पद है, जिसका जो रैंक है, उसके हिसाब से उसकी सैलरी होगी और जिसकी जो सैलरी होगी उसके हिसाब से उसका सैन्य उत्तरदायित्व होगा कि आपको सेना में कौन सा काम करना है, आपको कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाएगी। अब आप देखो ब्रिगेडियर होता है सेना में, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है बहुत ज़्यादा, लेकिन एक छोटा सैनिक होता है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी कम होती है, पैसे भी कम मिलते हैं, पद भी कम हो गया है उसका, लगभग वही व्यवस्था रही। इसके बाद हम बात करेंगे पद और वेतन का निर्धारण जात की संख्या पर निर्भर करता था। अब तुम कहोगे जात क्या है, मनसबदार समझ में आ गया, पहले मनसबदार वापस से रिवाइज करो। मनसबदार ऐसे व्यक्ति होते थे जिनका, जिन्हें कोई मनसब यानी कोई सरकारी हैसियत या पद मिलता था। ठीक है, अगर तुम्हें गवर्नमेंट जॉब में आए तो तुम मनसबदार हो गए, समझ रहे हो। उस समय की सरकारी नौकरी तो यही थी इनकी नौकरी, तो सरकारी पद मिल गया तुम्हें, सरकारी हैसियत मिल गई तो तुम क्या बन गए, मनसबदार मिल बन गए। तो मुगलों ने मनसबदार में भी यही होता है, सरकारी नौकरी भी तो होती है, क्लास वन ऑफिसर की, क्लास टू की, क्लास थ्री की, क्लास फोर की, तो इनकी भी ऐसे ही थी। फिर उसी के हिसाब से सबकी सैलरी निर्धारित होती है, तो इनमें भी यही चल रहा था। आगे देखो, सैन्य उत्तरदायित्व निर्धारित किए जाते थे, तो हो गया हमारा। इसके बाद आ जाओ, जात की संख्या पर सब कुछ निर्भर होता था कि पद क्या है, वेतन क्या है, ये सब जात पे निर्भर कर रहा है। अब ये जात क्या है, जिसकी जितनी जात अधिक होती थी दरबार में अभिजात की प्रतिष्ठा उतनी ही बढ़ जाती थी, उस व्यक्ति की जो प्रतिष्ठा है, सम्मान है, वो उतना ही बढ़ जाता था। ठीक है, अब ये कैसे बढ़ रहा है, इसमें क्या चल रहा है? प्रेस्टीजियस, मतलब मोर प्रेस्टीजियस माना जाता था उसको, ठीक है, और सैलरी भी ज़्यादा है। अब जात कैसे है, आपको यहाँ साइड में जात के बारे में बता रखा है, पहले यही पढ़ लेते हैं। पाँच हज़ार जात वाले अभिजात को एक हज़ार जात वाले अभिजात से ऊंचा माना जाता था। कहा जा रहा है, मान लो जैसे आपके आ, होता है ना कि आपको फाइव स्टार होटल में रुका आप, तो फाइव स्टार होटल हमेशा वन स्टार होटल से बढ़िया होते हैं, होते हैं नहीं, ऊपर होते हैं ना। तो ऐसे ही पाँच हज़ार अभिजात अगर हमने किसी को बोला है, पाँच हज़ार अभिजात वाले हो आप, तो एक हज़ार अभिजात वाले से आप ऊंचे हो, ठीक है। अब अगर आप पाँच हज़ार अभिजात वाले हो तो इसका मतलब हो गया, पाँच हज़ार अभिजात का मतलब हो गया कि आपका रैंक ज़्यादा है तो आपको पैसा भी ज़्यादा मिलेगा, पैसा भी ज़्यादा मिलेगा एक तरीके से। अकबर के शासनकाल में ट्वेंटी नाइन ऐसे मनसबदार, ऐसे गवर्नमेंट ऑफिसर्स थे जो पाँच हज़ार जात की पदवी पर थे। पाँच हज़ार जात की पदवी पर यानी कि ट्वेंटी नाइन को बहुत सारा पैसा मिलता होगा, ठीक है। पैसा किस रूप में अभी बताऊंगी आगे। लेकिन औरंगजेब के शासनकाल में देखो तो मनसबदारों की संख्या सेवेंटी नाइन हो गई, बढ़ गई। तो क्या इसका अर्थ ये हुआ कि राज्य का खर्चा बढ़ गया? क्योंकि मनसबदार जितने ज़्यादा होंगे उतने ज़्यादा उनको पैसे भी तो देने पड़ेंगे, खर्चा तो बढ़ेगा, समझ रहे हो। सरकार जितने गवर्नमेंट ऑफिसर्स को चुन के अपनी सर्विसेज में लाएगी, सबको सैलरी भी तो देनी पड़ेगी। तो अकबर के शासनकाल में ट्वेंटी नाइन मनसबदार थे, औरंगजेब के शासनकाल में ये सेवेंटी नाइन हो गए मनसबदार। आगे आओ यहाँ पर, जो सैन्य उत्तरदायित्व मनसबदारों को सौंपे जाते थे उसी के अनुसार उन्हें घुड़सवार रखने पड़ते थे, ठीक है। जैसे अगर आपको हमने कहा कि आप एक पर्टिकुलर पोजीशन पर हो, उस पोजीशन के लिए सौ घोड़े रखने हैं आपको, फिर आप किसी और पोजीशन पर उस पर आपको पाँच हज़ार घोड़े रखने हैं, आप कोई छोटी पोजीशन पर आ गए तो आपको पचास घोड़े रखने हैं। तो जो मनसबदार होते थे, इनके जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते थे, ठीक है, उनको उन्हें अपने सवारों का वो, सॉरी, जो सैन्य उत्तरदायित्व, राइट, सेना में आपका क्या काम रहेगा, आप कितना उत्तरदायित्व संभाल रहे हो, उसी के अनुसार आपको घुड़सवार रखने हैं। घोड़ों वाली सेना बेसिकली बनाते थे। मनसबदार अपने सवारों का निरीक्षण के लिए लाते थे। क्यों? क्योंकि घोड़े लाएंगे तभी तो घोड़ों के हिसाब से उनको घोड़ों का खर्चा मिलेगा। अच्छा चलो, अब मान लो कि तुम चार दोस्त हो, तुम चारों दोस्त मनसबदार हो, तुम चारों दोस्त मनसबदार हो और अब तुम्हें अपने घोड़े दिखाने हैं सरकार को जाके कि भाई हम पचास घोड़े आपकी सेना के लिए रखे हुए हैं। तुमने कहा मैंने भी पचास रखे हैं, दूसरा बोल रहा है मैंने सौ रखे, तीसरा कह रहा है मैंने डेढ़ सौ रखे, चौथा कह रहा है मैंने दो सौ रखे हुए हैं। अब सरकार के ऑफिसर आएंगे, चेक करेंगे, तो तुम ये भी कर सकते हो कि यार मैंने रखे तो पचास ही, मैंने सर को डेढ़ सौ बोल दी क्योंकि डेढ़ सौ का खर्चा वो मुझे दे देंगे, मैं तो पचास ही मेंटेन कर रहा हूँ, सर को क्या पता मैंने डेढ़ सौ करे हैं। तुम लोग घोड़े आपस में चेंज कर दोगे, जब वो दूसरे का चेक होगा तो वो तुम्हारे वाले घोड़े ला के दिखा देगा। इन ये लोगों में इतना दिमाग था, इन्होंने कहा कि यार घोड़े आपस में मिक्स कर देंगे, हम कैसे चेक करेंगे, और गवर्नमेंट जो खर्चा दे रही है, ठीक है, वो अगर एक आदमी को डेढ़ सौ घोड़ों का दे रही है, क्योंकि वो इसीलिए दे रही है कि जब युद्ध होगा तो इसके पास से डेढ़ सौ घोड़े आएंगे लड़ने, है ना, कोई कुछ करवा रहा है सरकार तुम्हें उस बात का पैसा देती है। तो इन्होंने क्या किया, घुड़सवारों का पंजीकरण करवाया, दगवाते थे, दगवाते थे घोड़ों पर, मतलब जैसे आप मोहर लगवाते हो ना, तो घोड़ों पर मोहर लगती थी। तो ये समझ लो कि चार दोस्त हुए, राम, श्याम, मोहन और सोनू। तो राम की मोहर अलग होगी, मोहन की अलग होगी, सोहन की सोनू की अलग अलग होंगी। अब मोहर अलग अलग हो गई तो जब ऑफिसर आएगा तो राम मोहन के घोड़ों को मिला नहीं पाएगा। समझ में आ रही है मेरी बात कि घोड़ों के ऊपर निशान लगा दिया करते थे, ठीक है। अब वापस पीछे चलते हैं थोड़ा सा, फिर से इसको रिवाइज करो। मनसबदार शब्द का प्रयोग किन व्यक्तियों के लिए होता था? जिन्हें कोई मनसब यानी कोई हैसियत, सरकारी पद मिलता था। आप गवर्नमेंट के सरकारी पद पर हो, आप मनसबदार हो। आप नीची पोजीशन पे भी हो तो भी आप मनसबदार हो, लेकिन उस हिसाब से आपका पद होगा तो उस हिसाब से आपकी सैलरी होगी और उसी हिसाब से आपको सेना में उत्तरदायित्व भी मिलेगा, ठीक है। सेना में उत्तरदायित्व भी आपका उस हिसाब से ही होगा। इसके बाद अगर हम बात करते हैं, जात की संख्या जितनी ज़्यादा होती थी दरबार में उसकी प्रेस्टीज उतनी ज़्यादा होती थी और उतनी ही उसका वेतन भी होता था। जो सैन्य उत्तरदायित्व मनसबदारों को सौंपे जाते थे कि सेना में आपका काम ये होगा, उसके अनुसार आपको उसके उतने घोड़े रखने होते थे। बोलो तलवारबाज बैठेंगे इन घोड़ों पर, तो कितने तलवारबाज आपके पास हैं? पचास, तो पचास का खर्चा ये लो, इतना पचास घोड़ों को आपको पालना है इन पैसों से, इस तरीके से होता था। मनसबदार अपने घोड़ों का सर्वे निरीक्षण कराने के लिए जाते थे। वे अपने सैनिकों के घोड़ों को दगवाते थे, उस पर निशान लगवाते थे एवं सैनिकों का पंजीकरण करवाते थे। मनसबदार अपने सैनिक जो होते थे वो जितने सैनिकों को रख रहे हैं उनका भी रजिस्ट्रेशन होता था। कहीं आप सैनिक भी झूठे ना लिखवा दो। एक मनसबदार के अंडर में पचास आदमी काम कर रहे हैं तो पचास की सैलरी आएगी, सौ काम करेंगे तो सौ की सैलरी आएगी। तो रजिस्ट्रेशन तो ज़रूरी है ना, नहीं तो मनसबदार अगर उसका मन चेंज हो जाए, झूठा हो जाए, तो वो पचास की जगह सत्तर ही रखे, सॉरी पचास की जगह अगर वो बीस रख रहा है तो तीस का खर्चा तो अपनी जेब में डाल सकता है, इसलिए रजिस्ट्रेशन ज़रूरी होता होगा। समझ रहे हो? अब इन कार्रवाइयों के बाद ही उन्हें सैनिकों को वेतन देने के लिए धन मिलता था। समझ में आ रहा है? घोड़ों पर दागवा, दाग लगवाते थे और सैनिकों का पंजीकरण करवाते थे, रजिस्ट्रेशन कराते थे।
मनसबदार अपना वेतन राजस्व एकत्रित करने वाली भूमि के रूप में पाते थे। अब मनसबदारों को पैसा कैसे मिलता था? अब ये मनसबदार हैं, वो रिसीव करते थे अपनी salary as the revenue assignments called jagir. अब राजा ने क्या कहा कि ये जो ज़मीन है, इस पे से जो भी रेवेन्यू आएगा वो तुम्हारा सैलरी है, इसी पैसे में से तुम्हें अपने जो अपने सैनिक वैनिक हैं उनका खर्चा निकालना है। ये जैसे आपने इक्ता पढ़े थे ना पहले, उसकी तरह ही है, लेकिन इक्ता में और इसमें अंतर है। क्या अंतर है? इक्ता में उनको वहीं रहना पड़ता था, इनको नहीं रहना पड़ता वहाँ पे। इक्ता में इक्तादार को वहीं रहना पड़ता था, इक्तादार या मुक्ति हमने पढ़ा था। परंतु मनसबदार मुक्तियों से भिन्न अपनी जागीरों पर नहीं रहते थे। इक्तादार और इक्ता जो थे, मुक्ति जो थे, उन्हें उन्हीं ज़मीनों पर रहना पड़ता था जहाँ से वो टैक्स वसूल करते थे। लेकिन ये जो मनसबदार थे, इन्हें वहाँ नहीं रहना पड़ता था। जैसे वर्क फ्रॉम होम होता है ना, बस वैसे ही कि ये आप कहीं और से भी ये काम कर लेते थे। और ना ही उन पर प्रशासन करते थे, यानी कि उन पर इनका कोई अधिकार चल रहा है। बस इतना अधिकार था मनसबदार का कि वहाँ से जो टैक्स आ रहा है वो टैक्स इनकी सैलरी है एक तरीके से। अपने पास अपनी जागीर से केवल राजस्व एकत्रित करने का इन्हें अधिकार था। केवल इतना ही अधिकार था कि हम जो है रेवेन्यू वसूल कर सकते हैं इस ज़मीन से। क्या हुआ, राजा ने अपने नीचे मनसबदार रखे। मनसबदार जो थे, जो उन्हें ज़मीनें मिलती थी उससे रेवेन्यू कलेक्ट करते थे, और केवल इतना ही अधिकार इनको था कि ये ज़मीन से रेवेन्यू कलेक्ट कर सकते हैं। जो भी खेत के मजदूर वगैरह काम कर रहे हैं, जिनके भी खेत हैं, ज़मीनें हैं, जो भी उससे रेवेन्यू आ रहा है खेती वेती से, वो इन्हें मिल जाता था। ये राजस्व उनके नौकर उनके लिए एकत्रित करते थे, ये खुद भी नहीं जाते थे, उनके नौकर जाया करते थे। मनसबदारों के अंडर में भी जो लोग होंगे वो जाया करते थे, जबकि वे स्वयं देश के किसी अन्य भाग में सेवारत होते थे, कहीं और बैठ के अपना काम कर रहे हैं और जाते भेज देते थे अपने नौकर को कि जाओ भाई इस जगह से जो है पैसा इकट्ठा कर लाओ। अकबर के शासनकाल में इन जागीरों का सावधानी पूर्वक आंकलन किया गया। अकबर के शासनकाल में ये देखा गया कि भाई किस ज़मीन से कितना ज़्यादा पैसा आ सकता है, किस ज़मीन से कम पैसा आएगा। ठीक है, ये भी बहुत ज़रूरी है असेस करना, कहाँ से ज़्यादा पैसा आ रहा है, कहाँ से कम पैसा आ रहा है, ताकि इनका राजस्व मनसबदार के वेतन के तकरीबन बराबर रहे। भाई ऐसा नहीं हो कि रेवेन्यू आ रहा है बहुत कम और मनसबदार का खर्चा भी ना निकले। एक ज़मीन है बंजर है, वहाँ से रेवेन्यू क्या ही आएगा, जब उस पर खेती ही नहीं होगी तो किसान इन्हें टैक्स क्या देगा, समझ आ रहा है। तो ये देखा जाता था उस समय अकबर के शासनकाल में कि भाई हर एक को जो मैं जितनी जागीर दे रहा हूँ, क्या उससे उतना खर्चा निकल पा रहा है कि मनसबदार की सैलरी बन जाए। औरंगज़ेब के शासनकाल तक पहुँचते पहुँचते स्थिति बिल्कुल बदल गई। अकबर के शासनकाल में बहुत अच्छे से आंकलन किया गया, औरंगज़ेब के शासन आते आते स्थिति बदल गई। अब प्राप्त राजस्व मनसबदार के वेतन से बहुत कम था। अकबर के शासनकाल में मनसबदार के वेतन के बराबर कर दिया गया, लेकिन जहांगीर के शासनकाल तक आते आते स्थिति बदल गई, औरंगज़ेब के, नॉट जहांगीर के।
अब प्राप्त राजस्व मनसबदार के वेतन से बहुत कम था। मनसबदारों की संख्या में भी अत्यधिक वृद्धि हो गई। अगर मनसबदार बहुत सारे रखोगे तो जागीरें छोटी छोटी हो जाएंगी। एक माँ के दो बेटे, एक मकान आधा आधा मिला, एक माँ के दस बेटे, मकान उतना ही, सबको छोटा छोटा टुकड़ा मिलेगा। वही स्थिति है। मनसबदारों की संख्या बहुत अधिक हो गई थी, जिसके कारण उन्हें जागीर मिलने से पहले एक लंबा इंतज़ार करना पड़ता था, क्योंकि अब लेने वाले जागीर बहुत सारे हो गए और जागीर तो उतनी ही है, तो इन्हें बहुत इंतज़ार करना पड़ता था। मनसबदारों की संख्या में ज़्यादा वृद्धि हुई, जिसके कारण उन्हें जागीर मिलने से पहले एक लंबा इंतज़ार करना पड़ता था। इन सभी कारणों से जागीरों की संख्या में भी कमी हो गई। फलस्वरूप कई जागीरदार जागीर रहने पर यह कोशिश करते थे कि वे जितना राजस्व वसूल कर सकें वो ले लें। अब आप जो हैं, मैं एक जागीरदार हूँ और मुझे ये पता है कि यार मुझे ना छः महीने के लिए यहाँ का जागीरदार बनाया गया, तो मैं उन छः महीने में चाहे वहाँ के किसान हों, चाहे कोई आर्टिशंस हों, जो भी हों, जितना ज़्यादा पैसा उनसे उगा सकती हूँ उगाने की कोशिश करूँगी, क्योंकि मुझे पता है छः महीने बाद किसी और को मेरी पोस्ट मिल जाएगी। तो ये लोग क्या करते थे, अत्याचार करने लगे जागीरदार वगैरह। इन्होंने क्या किया, फलस्वरूप कई जागीरदार जागीर पर रहने की कोशिश करते थे, ये कोशिश करते थे कि जितना रेवेन्यू हो सके वसूल कर लो। अपने शासनकाल के अंतिम वर्षों में औरंगजेब ने औरंगजेब इन परिवर्तनों पर नियंत्रण नहीं रख पाया। इस कारण किसानों को बहुत मुसीबतों का सामना करना पड़ा। जाते थे, अत्याचार करते थे किसानों पर। समझ में आ रहा है जितनी जागीरें मिल जाती थी क्यों, क्योंकि किसानों को, राजा को तो पता नहीं चल रहा है ना इस किसान से कितना उगवा, उगवा लिया, पता चला इसने सौ किलो गेहूं उगाया, सत्तर बोरी आप ही ले गए। ठीक है, जब्त और जमींदार क्या है अब ये भी समझ लो। मुगलों की आमदनी का प्रमुख साधन किसानों की उपज से मिलने वाला राजस्व था। भाई आज भी गवर्नमेंट जो है लोगों के टैक्स से ही सब कुछ करती है। तो मुगलों के टाइम पर क्या होता था, तब तो जनरली लोग किसान ज़्यादा हुआ करते थे। किसानों की जो उपज होगी, जो भी वो फसल उगाएंगे, वो उनकी इनकम का मेन सोर्स था। और अधिकतर स्थानों पर किसान ग्रामीण कुलीनों यानी कि मुखिया या स्थानीय सरदारों के माध्यम से राजस्व देते थे। होता क्या था कि गांव का कोई मुखिया है, सारे किसानों के पास गया, उसने किसानों से रेवेन्यू लिया और जाके आगे दे दिया, या फिर वहाँ के स्थान का जो सरदार है वो राजस्व वगैरह ले लेता था जाके। समस्त मध्यस्थों के लिए जो भी जो बीच में मिडिल मैन हुआ करते थे, चाहे वे स्थानीय ग्राम का मुखिया हो या फिर कोई शक्तिशाली सरदार हो, मुगल एक ही शब्द जमींदार का प्रयोग करते थे। जमींदार कौन हुआ? जो ज़मीन पर जो किसान काम कर रहे हैं उनसे राजस्व वसूल कर रहा है, चाहे वो उस गांव का मुखिया हो, चाहे वो कोई सरदार हो वहाँ का, दोनों को ज़मींदार बोला जाता था। आज भी ज़मींदार होते हैं। ठीक है, इस ज़मीन पे राजस्व जो वसूल करके लाएगा वो उनके लिए ज़मींदार है। अब अकबर के राजस्वामी टोडरमल, अकबर के बहुत इंपॉर्टेंट है, अकबर क्या राजस्वामी था, एक रेवेन्यू मिनिस्टर था। राजस्वामी होता है रेवेन्यू मिनिस्टर, जो रेवेन्यू वसूल करेगा, जो टैक्स वसूल कर रहा है बेसिकली। टोडरमल था, उसने 10 साल 1570 से 1580 के बीच में इस टाइम पीरियड में जो क्रॉप की पैदावार हो रही है, बहुत उसने बहुत केयरफुल उसका सर्वे किया। कृषि की जो भी पैदावार हो रही थी उसने बहुत ध्यान से उसका सर्वे किया, कीमतों का सर्वे किया, कृषि की भूमि का बहुत सर्वे किया कि भाई कितनी फर्टाइल लैंड है। मान लो 5 गांव में निकल गया, अब उसने देखा कि 5 गांव में गांव ए है, बी है, सी है, डी है, ई है, एफ है, ए बी सी डी ई, इतने 5 गांव हैं, एफ भी नहीं लो, 5 गांव हैं। 5 में ए और बी तो बहुत फर्टाइल है, तो यहाँ से ज़्यादा राजस्व आ सकता है, बहुत अच्छी फसल हो जाएगी यहाँ पर। लेकिन सी जो है वो बिल्कुल बंजर है, तो यहाँ से उसने कहा यहाँ पैसा नहीं मिलेगा। फिर डी ओके ओके है, तो यहाँ से थोड़ा सा पैसा मिलेगा। और फिर उसके बाद ई जो है वो भी बहुत फर्टाइल है, तो उसने कहा 3 गाँव तो बहुत फर्टाइल है, तो यहाँ से ज़्यादा पैसा आएगा, यहाँ क्रॉप ज़्यादा अच्छी होगी, जो क्रॉप होगी उसका पैसा कितना होना चाहिए, सब उसने बहुत उसका निरीक्षण किया अच्छे से। इन आंकड़ों के आधार पर प्रत्येक फसल पर नकद के रूप में राजस्व निश्चित कर दिया गया। उसने कहा कि भाई ये गेहूं की फसल है, इस पर इतना टैक्स लगेगा, चावल की फसल पर इतना लगेगा, वो चीज़ें निर्धारित की गई, ठीक है, उसने निश्चित कर दिया। प्रत्येक सूबे यानी प्रांत को राजस्व मंडलों में बांटा गया। सूबा क्या होता है? प्रत्येक सूबा, जैसे आज आपके जिले होते हैं, राज्य होते हैं, स्टेट होते हैं, ऐसे तब उस समय सूबे हुआ करते थे, प्रांत हुआ करते थे, उनको राजस्व मंडलों में बांट दिया गया। मंडल क्या होता है? जैसे काफ़ी सारी जगह मिला के बोल दिया ये एक मंडल हो गया, फिर दूस-, काफ़ी सारी जगह दूसरी मिलाई बोले ये एक मंडल हो गया, इस तरीके से। और प्रत्येक की हर फसल के लिए राजस्व दर की अलग ही सूची बना ली, ठीक है, समझ आ गया यहाँ तक। लेकिन राजस्व प्राप्त करने की ये व्यवस्था को जब्त कहा जाता था। सॉरी, राजस्व यानी कि रेवेन्यू प्राप्त करने की जो व्यवस्था थी कि किस तरीके से हमने क्या बनाया, सूबे बनाए, ठीक है, और फिर राजस्व मंडलों में उन्हें बा-, बांट दिया। इन सबको ये जो जिस जो प्रथा थी, ये जो थी, इसको हमने क्या बना दिया, देखो each province was divided into revenue circles, ठीक है, ये एक रेवेन्यू सर्कल है, एक ये रेवेन्यू सर्कल है, एक ये रेवेन्यू, यहाँ से यहाँ से यहाँ से जो भी हम राजस्व दर की अलग अलग सूची बनाई कि यहाँ से इतने परसेंट हम लेंगे। अब मान लो कि एक आदमी है वो 5 लाख रुपए महीना कमा रहा है, तुमने कहा 30% तुम्हें हमें देना है, दे देगा। क्यों क्यों दे देगा 5 लाख? क्योंकि उसके बाद भी उसके पास बहुत कुछ बच जाएगा। लेकिन एक आदमी सिर्फ 100 रुपये कमा रहा है, तुमने कहा 30% हमें देना, बेचारा पहले ही इतना कम कमा रहा है, तुम और भी ले लोगे उससे, तो न्याय नहीं है ये, है ना? गरीब आदमी से तो इतना टैक्स वसूलना गलत है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कि हर फ़सल के लिए राजस्व दर की अलग ही सूची बना ली। इस पर ज़्यादा फ़ायदा होता है या इस पर आराम से उगती है, ये मुश्किल से उगती है, सबके लिए अलग बना लिया। राजस्व प्राप्त करने की जो पूरी व्यवस्था थी इसको जब्त कहा गया। यह प्रशासन उन स्थानों पर प्रचलित है जहाँ मुगल प्रशासनिक अधिकारी भूमि का निरीक्षण कर सकते थे। ये पूरी जो व्यवस्था थी जहाँ पर मुगलों के प्रशासनिक अधिकारी जा सकते थे, भूमि का निरीक्षण हो सकता था, वहाँ ये सब इन्होंने लागू कर दिया। समझ में आया? जहाँ पर मुगल प्रशासनिक अधिकारी निरीक्षण कर सकते थे, सावधानी पूर्वक वो हिसाब रख सकते थे, लेकिन ये चीज़ गुजरात में और बंगाल के प्रांतों में संभव नहीं हो पा रही थी। तुम कहो कि गुजरात और बंगाल में ऐसा क्या हो गया, वहाँ पे क्यों भूमि का निरीक्षण नहीं कर पा रहे, क्यों वहाँ नहीं चेक कर पा रहे कि कौन सी फसलें होती हैं, किस पे कितना राजस्व लगना चाहिए? क्योंकि वो दिल्ली में मेन उनका सेंटर हो गया। अब गुजरात बिल्कुल एक कोने में आ गया है, दूसरा बंगाल बिल्कुल एक कोने में आ गया, तो बहुत दूर हो गए। इतनी दूर वाली जगहों पर प्रशासन करना थोड़ा डिफिकल्ट था। समझ में आ रहा है? कुछ क्षेत्रों में ज़मींदार इतने शक्तिशाली हो गए थे। ज़मींदार कौन, याद करो अभी हमने बात की थी, जो ज़मीनों पे से रेवेन्यू वसूल करता था, ठीक है, कि वो मुगल प्रशासकों द्वारा शोषण किए जाने की स्थिति में वो विद्रोह कर सकते थे। ज़मींदार क्यों विद्रोह कर रहे थे भाई? क्योंकि ज़मींदार को क्या था, पता था कि आगे जाके जो है पैसा तो राजा को मिलना है। तो क्या हो रहा था कि कई बार जो गांव के लोग थे ना, मुगलों की आर्मी इन्हें परेशान करती होगी, ठीक है, शोषण बहुत ज़्यादा हो रहा था, इनसे ज़बरदस्ती कहा जा रहा था ज़मींदारों से, नहीं इतना पैसा इकट्ठा करके लाओ आप, रेवेन्यू ज़्यादा लो, ऐसे करके कुछ। तो कुछ क्षेत्रों में ज़मींदार इतने शक्तिशाली थे कि मुगल प्रशासकों के द्वारा शोषण किए जाने पर जब मुगल प्रशासकों ने, मुगल एडमिनिस्ट्रेशन संभालने वाले आदमियों ने, जब पिक्चरों में देखा है गांव में आते हैं अत्याचार करते हैं गांव वालों पर, तो वहाँ गांव का जो मुखिया होता है वो उनके खिलाफ हो जाता है। ये भी तो ज़मींदार भी तो वही है, गांव के मुखिया या कोई सरदार वगैरह, तो इन्होंने ही इनके खिलाफ जो है विद्रोह कर दिया। कभी-कभी एक ही जाति के ज़मींदार और किसान मुगल सत्ता के खिलाफ विद्रोह कर देते थे। मानो गांव का मुखिया बढ़िया आदमी है, उसका काम यही है कि इन गांव वालों से ले पैसा और रेवेन्यू राजा को दे दे, लेकिन इसे दिख रहा है कि गांव की स्थिति बड़ी ख़राब है, इसकी बेटी का ब्याह है, इसके घर में बच्चा बीमार है, इसके घर में प्रॉब्लम है, कहाँ से दे पैसे, कहाँ से दे इतना रेवेन्यू। तो जब एक अच्छा आदमी इनका बीच में है और देख रहा है कि शोषण हो रहा है, तो वो किसानों के साथ मिलकर इनके खिलाफ विद्रोह कर देता था। बात समझ आ गई भाई? सीधी सी बात है, तुम एक गांव के मुखिया हो, तुमसे कहा गया कि तुम ज़मींदार हो, अब तुमको ज़मीनों पे से टैक्स वसूल करना है। अब तुमको टैक्स वसूल करना है, तुम्हें समझ आ रहा है, तुम्हारी ड्यूटी है, तुम्हें ज़मींदार बनाया गया, लेकिन तुम्हें दिख रहा है गाँव के पांच घर ऐसे हैं जिनके घर से कोई पैसा नहीं दे सकता, बहुत प्रॉब्लम है। पाँच की जगह समझ लो दस घर ऐसे निकल आए और टोटल पंद्रह घर हैं गाँव में, और तुम्हें दिख रहा है स्थिति बड़ी ख़राब है, मैं कैसे मांगूँ इनसे पैसे।
तो तुम ना, अब तुम्हें पता है कि फिर शोषण होगा, मारेंगे, पीटेंगे, आके कुछ गड़बड़ गड़बड़ करेंगे, ज़बरदस्ती चीज़ें ले लेंगे। तो तुम लोगों ने किसानों के साथ मिल गए, क्योंकि ज़मींदार वहीं गाँव में कहीं रह रहा है, उसे समझ में आ रहा है उनकी समस्याएँ तो वो उनसे मिल जाता था और इनके खिलाफ विद्रोह कर देता था। ऐसी भी स्थितियाँ बनी कई बार, हर बार नहीं बनी, पर कई बार ऐसी स्थितियाँ बनी। सत्रहवीं शताब्दी के आखिर में ऐसे किसान विद्रोहों ने मुगल साम्राज्य को स्थायित्व को चुनौती दे दी। क्यों? क्योंकि बहुत जगह ज़मींदारों ने किसानों के साथ मिल मिलकर मुगलों के खिलाफ हो गए। अब जब आपकी प्रजा आपके खिलाफ हो जाती है तो राजा राजा टिका रहेगा नहीं। बहुत इनकी जो साम्राज्य था उसका स्थायित्व बना रहना, उसको चुनौती मिल गई थी। ये देख रहे हो, ये शोषण कर रहे हैं मुगलों के आदमी गरीबों पर, ये देखो, और ये ब्राइब ले रहा है ऊपर थैली में। चलो आगे आते हैं। शाहजहां के राजकाल में एक लघु चित्र का ब्यौरा यहाँ दिया है। यहाँ जहांगीर के समय में भ्रष्टाचार को दिखाया गया है। किसके समय में? शाहजहां के राजकाल में एक चित्र बनाया गया था शाहजहां के टाइम पे, जहाँ पर दिखाया गया जहांगीर के टाइम पे कैसे भ्रष्टाचार हुआ, भ्रष्ट अफसर रिश्वत लेते हुए दिखाई और एक अधिकारी गरीब किसानों को सजा दे रहा है। ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर आया हुआ। अकबर नामा और आईने अकबरी, नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, बिल्कुल पूछा जाता है एग्जाम में, किसने लिखा था ये सब भी पूछा जाता है। अकबर अपने करीबी मित्र थे एक अकबर के दरबारी अबुल फजल, अकबर का एक फ्रेंड था, ठीक है, वो उसका दरबारी भी था, दरबार में ही रहता था, कोर्टियर्स जिन्हें बोलते हैं, उसका नाम था अबुल फजल। उसने उसको आदेश दिया, अकबर ने अबुल फजल से कहा कि मेरे शासनकाल का इतिहास लिखो तुम, मैं जो शासन कर रहा हूँ इसकी पूरी हिस्ट्री लिखो तुम। अबुल फजल ने इतिहास तीन जो है वॉल्यूम्स में लिखा, जिन्हें तीन जिल्दें बोला जाता है, जैसे कहते हैं ना book one, book two, book three. Akbarnama इसको नाम दिया गया, ठीक है, इन तीन जिल्दों में इसको लिखा गया और कहा गया कि अकबरनामा है ये। पहली जल्द यानी कि पहले वॉल्यूम में अकबर के पूर्वजों का बयान है, ठीक है। अब स्टार्ट करोगे अपनी हिस्ट्री लिखवाओगे तो अपने पूर्वजों के बारे में लिखवाओगे, आप भी लिखवाओगे तो क्या लिखवाओगे, मेरे दादा परदादा के बारे में सबसे पहले लिखो। तो अकबर ने अपने पूर्वजों का बयान करवाया, उसमें पहले पहले वॉल्यूम में लिखा गया। दूसरी में अकबर, अब सेकंड नंबर पर तुम आ रहे हो तो तुम्हारे शासनकाल के जितने भी इवेंट्स हो रहे हैं, जो भी घटनाएं हैं, कह रहे लिख दो, इससे आगे आने वाले लोगों को ये पता चले कि मेरे शासनकाल में क्या क्या हुआ था, ये लिखा गया। और इसके बाद क्या होता है, अकबर के शासनकाल के बाद तीसरी जिल्द जो है उसे आईने अकबरी कहते हैं। इसमें अकबर का प्रशासन, उसके घराने, उसकी सेना, उसके राजस्व, उसके पूरे साम्राज्य का भूगोल यानी कि ज्योग्राफी कैसी थी, कहाँ पहाड़ है, कहाँ राजस्थान है, इस तरीके से वो सब का ब्यौरा मिलता है। समझ में आ गया। इसके बाद इनके जो समकालीन थे, इन्हीं के जो टाइम के थे, भारत के लोगों की परंपराओं और संस्कृतियों का विस्तृत वर्णन भी मिलता है। इसमें समकालीन भारत यानी कि उस समय भारत कैसा था, लोग कैसे थे, परंपराएं कैसी थी, संस्कृतियां कैसी थी, आपको ये सब भी देखने के लिए थर्ड वॉल्यूम में मिल जाएगा। सो फर्स्ट वॉल्यूम याद करो, फर्स्ट वॉल्यूम में पूर्वज, सेकेंड वॉल्यूम में अकबर के टाइम का एडमिनिस्ट्रेशन, किस तरीके से शासनकाल में क्या क्या इवेंट्स हो रहे हैं, नॉट एडमिनिस्ट्रेशन, इवेंट्स क्या क्या हो रहे हैं वहाँ पे। और तीसरे में बताया कि अकबर के टाइम पे जो हाउस होल्ड एक तरीके से घराने हैं, उसकी आर्मी कैसी थी, उस वो रेवेन्यू कैसे कलेक्ट करता था, है ना, जोग्राफी कैसी थी वहाँ की, सब कुछ लिखवाया गया। ऑल्सो प्रोवाइड करती है अच्छी डिटेल्स, क्या है भाई उस समय का ट्रेडिशंस कैसे थे, कल्चर कैसे थे, लोग कैसे रहते थे। और सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात इसमें यह आ जाती है, बहुत रोचक बात यह है कि विविध प्रकार की चीज़ें जैसे कि फसलें कैसी पैदा हो रही हैं, पैदावार कैसी हो रही है, कीमतें चीज़ों की कैसे निर्धारित हो रही हैं, मजदूरों के बारे में और राजस्व का सांख्यिकीय वर्णन मिला, जैसे स्टैटिस्टिक जिसे हम कहते हैं ना, डाटा बना के एक तरीके से, इतना ये हाँ ऊपर गया, इतना चावल ज़्यादा हुआ, इतना खेती गेहूं की घटी, तो एकदम स्टैटिस्टिक आपको मिलता है सब चीज़ें। चलो coming to the next page, Abul Fazl Akbarnama से अकबरनामा लेते हुए अकबर, यहाँ पिक्चर दिखा रखी है, इंपॉर्टेंट है, पिक्चर में दिखा रखा है कि अबुल अबुल फजल जो है वो अकबर को अकबरनामा दे रहा है, ठीक है। अब जहांगीर के दरबार में कौन रहती थी? जहांगीर के दरबार में नूर जहां का प्रभाव। अब देखते हैं कि भाई ये क्या है, नूर जहां का जो इन्फ्लुएंस था जहांगीर के दरबार में कैसा था। एक लड़की थी मेहरुन्निसा। मेहरुन्निसा ने 1611 में जहांगीर से विवाह किया। यही मेहरुन्निसा जहांगीर की पत्नी थी, ठीक है, यही नूर जहां कहलाई बाद में, नूर जहां, पूरे जहां में इनका नूर फैला हुआ है, ठीक है। मेहरुन्निसा नूर जहां का ही नाम था बचपन का। 1611 में जहांगीर से इनका विवाह हुआ। कहा जाता है, ऐसा आपकी बुक में नहीं दिया है, पर ऐसा कहा जाता है कि नूरजहां पहले ही शादीशुदा थी, इनकी शादी पहले हो गई थी, उनके पति मर गए थे बाद में, तो जहांगीर ने इनसे शादी करी थी। जहांगीर को इनसे प्रेम हुआ और उन्होंने इनसे शादी करी। प्रेम शादी के पहले हुआ है मेहरुन्निसा के या शादी के बाद हुआ पता नहीं, बट ऐसा था। नूरजहां हमेशा जहांगीर के प्रति बहुत वफादार थी। बात यह थी कि नूरजहां जो थी जहांगीर की पत्नी थी, उनसे बहुत प्रेम करती थी और उनके लिए बहुत लॉयल थी और समय समय पर उन्हें बहुत सहयोग करती थी। पत्नी जो लॉयल होगी अपने पति को सपोर्ट करेगी हमेशा, ठीक है। नूरजहां के सम्मान में जहांगीर ने चांदी के सिक्के जारी किए, ठीक है। नूरजहां की फोटो वोटो लगवाई होगी उसने सिक्कों पर, पत्नी से बहुत प्रेम था इन्हें। अब इन्होंने इनके लिए चांदी के सिक्के जारी करे जिसमें एक और स्वयं के खिताब उत्तीर्ण थे, ठीक है। आगे देखो, और दूसरी ओर ये वाक्य रानी बेगम नूरजहां के नाम से गढ़ा हुआ, यह सिक्कों पर लिखा हुआ था। बाईं ओर दिया गया दस्तावेज नूरजहां द्वारा जारी किया गया आदेश फरमान है। आपको यहाँ एक पिक्चर दिखा रखी है, नूरजहां ने कोई आदेश दिया होगा उसको लिखा हुआ है, ठीक है।
चकोर मोहतर बताती हैं उदात और महान महारानी नूरजहां पदशाह बेगम का आदेश। गोल मोहर के अनुसार शाहजहां के प्रताप से महारानी चंद्रमा जैसी वैभवशाली बन गई थी। हम ये कामना करते हैं कि नूरजहां पादशाह इस युग की सर्वोत्तम महिला बने। बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस नूरजहां कौन थी, कैसा इनका स्थान था, चांदी के सिक्के जारी किए थे तो आपको एमसीक्यू में पूछ सकते हैं, भाई सोने के सिक्के थे, चांदी के से, इस तरीके से क्वेश्चन भी बन सकता है, ठीक है। एडजाइनिंग डॉक्यूमेंट जो साथ में दे रखा है उसे फरमान कहते हैं। नूरजहां फरमान देती थी, एक तरीके से आदेश देती थी। स्क्वायर सील बताती है कि command of her most sublime and elevated majesty Noorjahan Badshah Begum. और राउंड सील बताती है कि वो क्या है, बाय the son of. इसके बाद आते हैं सुलह कुल। अब सुलह कुल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अकबर के सुलह कुल की नीति का उनके पुत्र जहांगीर ने वर्णन किया है कि भाई अकबर ने, देखो जहांगीर कौन थे, अकबर के पिता थे, ठीक है। तो अकबर के सुलह कुल की नीति का उनके पुत्र जहांगीर, सॉरी जहांगीर के पिता थे अकबर, ठीक है, सॉरी। ईश्वर की अनुकंपना क्या है ये, ईश्वरीय अनुकंपा के विस्तृत आंचल में सभी वर्गों और सभी धर्मों के अनुयायियों की एक जगह है। बहुत बढ़िया बात कही। As in the wide expanse of the divine compassion there is a room for all classes and follow all creeds. ये मानते थे कि भाई सारे लोग जो हैं वो बराबर हैं, बेसिकली सब धर्म बराबर हैं, इसीलिए इतने विशाल साम्राज्य में जिसकी चारों ओर सीमाएं केवल समुद्र से है, हमारे उधर तो बहुत समुद्री समुद्र है ना, निर्धार निर्धारित होती थी, विरोधी धर्मों के अनुयायियों और तरह तरह के अच्छे बुरे विचारों के लिए जगह थी, ठीक है। जगह क्यों थी? क्योंकि सब अलग अलग टाइप के लोग रह रहे हैं। उसने कहा अच्छे बुरे सबके विचारों की जगह है, विरोधी धर्म है, उनके अनुयायी भी यहाँ रहते हैं, ठीक है। यही असहिष्णुता का मार्ग बंद है। यहाँ असहिष्णुता मतलब एक तरीके से आपको टॉलरेट करना है सबको, मतलब आप हिंदू हैं तो आपको मुसलमानों को साथ लेके चलना है, सिखों को साथ लेके चलना है, एक दूसरे के धर्म का सम्मान करना है, बेसिकली ये चीज़ थी। यहाँ सुन्नी और शिया ये मुसलमानों में होते हैं दोनों, एक ही मस्जिद में इकट्ठे होते हैं, एक ही सुन्नी और शिया एक तरीके से अपने आपस में आप भेदभाव नहीं रखते। यहाँ यहूदी एक ही गिरजे में प्रार्थना करते हैं, ईसाई और यहूदी, यानी कि यहाँ भी वो एकता दिखा रहा है बेसिकली है। उसके सुसंगत तरीके से शांति का सिद्धांत को उन्होंने पालन किया। इसे शांति का सार्विक शांति मतलब एक तरीके से यूनिवर्सल पीस को सुलहकुल कहा जाता है। सुलहकुल is equal to universal peace. सत्रहवीं शताब्दी में उनके पश्चात मुगल साम्राज्य कैसा रहा? मुगल साम्राज्य की प्रशासनिक और सैनिक कुशलता के फलस्वरूप आर्थिक और वाणिज्यिक समृद्धि में वृद्धि हुई। देखो सीधी सी बात है, जब एडमिनिस्ट्रेशन इनका हुआ तो मिलिट्री एफिशिएंसी काफ़ी बढ़ गई थी। इसमें ये बहुत काबिल थे, इसमें कोई दो राय नहीं कि हम कमज़ोर थे तभी तो उन्होंने हम पे शासन कर लिया था, और ये बहुत ताकतवर थे, इसलिए कई सौ साल तक ये हम पे राज करते रहे यहाँ पर आकर हमारे देश में, ठीक है, क्योंकि इनकी जो मिलिट्री एफिशिएंसी थी बहुत ज़बरदस्त थी। मुगल एम्पायर ने लीड किया था बहुत ग्रेट इकोनॉमिक और कमर्शियल प्रॉस्पेरिटी को।
ठीक है, विदेशी यात्राओं, यात्रियों ने वैसे धनी देश बताया था हमारे देश को बहुत, जैसे कि किस्से कहानियों में हमें पता चलता है, बताया उस समय जो विदेशी यात्राएं करने आए कि भारत बहुत धनी है, परंतु यही यात्री इस प्रचुरता के साथ मिलने वाली दरिद्रता को देखकर विस्मित भी हो गए। कैसे? जैसे आज भी आप देखोगे बहुत हाई राइज बिल्डिंग्स आपको दिख जाएंगी जगह जगह, लेकिन कई जगह वहीं झोपड़पट्टियाँ मिल जाएंगी, मिल रही हैं, वही हिसाब किताब तब था। बहुत बड़े बड़े किले बन रहे हैं, बहुत बड़े बड़े मकान बन रहे हैं, सब कुछ बहुत बड़ा बड़ा बन रहा है, लेकिन वहीं हम देख रहे हैं कि बहुत गरीबी भी है उस समय में भी। तो उसने कहा विविधताएं भी बहुत थी, सामाजिक असमानताएं बिल्कुल साफ दिखाई देती थी। लोग इक्वल पैसा नहीं था, तब भी नहीं था, आज भी नहीं है। शाहजहाँ के शासनकाल में बीस बीसवें वर्ष के दस्तावेजों से हमें पता चलता है कि ऐसे मनसबदार जिन्हें उच्चतम पद प्राप्त था, कुल आठ हज़ार में से चार सौ पैंतालीस ही थे। आठ हज़ार तो मनसबदार हैं, लेकिन चार सौ पैंतालीस हाई पोस्ट पर हैं, तो मोस्टली सारी सैलरी तो उन्हें चली गई। समझ में आ रहा है? कुल मनसबदारों की एक छोटी संख्या पाँच पॉइंट छः प्रतिशत ही साम्राज्य के अनुमानित राजस्व का सोलह पॉइंट नहीं इकसठ पॉइंट पाँच प्रतिशत स्वयं उनके व उनके सवारों के वेतन के रूप में दे दिया जाता था। मुगल सम्राट और उनके मनसबदार अपनी आय का बहुत बड़ा भाग वेतन और वस्तुओं पर लगा देते थे। इस खर्च में शिल्पकारों और किसानों को भी बहुत लाभ होता था, जो कि वे वस्तुओं और फसल की पूर्ति करा करते थे। परंतु राजस्व का भार इतना ज़्यादा था कि जो प्राथमिक उत्पादक हैं, किसान हैं, शिल्पकार हैं, उनके पास निवेश के लिए पैसा बहुत कम बचता था। इसमें से जो बहुत गरीब थे, मुश्किल से उनका पेट भर पाता था। वे उत्पादक शक्ति बढ़ाने के लिए अतिरिक्त संसाधनों में औजार और अन्य वस्तुओं में निवेश करने की बात सोच भी नहीं सकते थे। और ऐसी अर्थव्यवस्था में ज़्यादा धनी किसान, शिल्पकारों के समूह, व्यापारी और महाजन ज़्यादा लाभ उठाते थे। मुगलों के कुलीन वर्गों के हाथ में बहुत धन और संसाधन था, यानी जो अमीर थे बहुत अमीर थे और सत्रहवीं शताब्दी के अंत में बहुत अधिक शक्तिशाली हो गए थे। जैसे जैसे मुगलों की सम्राट पतन बढ़ा, वैसे वैसे ही अनेक जो सम्राट के सेवक थे स्वयं ही सत्ता के शक्तिशाली वो केंद्र बन गए थे और इसमें से कुछ नए वंश भी स्थापित हो गए थे। हैदराबाद और अवध जैसे प्रांतों में अपना नियंत्रण इन्होंने जमा लिया था और यद्यपि दिल्ली के मुगल सम्राट का को स्वामी के रूप में मान्यता देते रहे। तथा अठारहवीं शताब्दी तक साम्राज्य के कई प्रांत अपनी स्वतंत्र राजनीतिक पहचान बना चुके थे।